9 अप्रेल को शाम सबा पांच बचे इन तौल के अभाय प्रशाल अप्र स्टेडिया में सजेगा श्री शाम क्रपा महसल जोत जलेगी इत्र बरसेगा उड़ेगा रंग गुलाल होगी फूलो की वर्शा देखने लायक हो का मेली शाम का भविश्रंगार आप सभी दर्म प्रेमी जनता परिक्सव परिवार सादर आवंटर्थ है विनम्र भाव से बुला रहे हैं दिन है रविवार करने वाला श्री शाम कराने वाला श्री शाम बोलो जै श्री श्री शाम उनका कहना है कि सरकार हमारी और कोई ध्यान नहीं दे रही है जबकि हम सरकार के काम के लिए ततपर रहते हैं सरकार की योजनाव में प्रमुक भूमिका निभाने वाली आशा उशा कारे करता अपने मांगों को लेकर निरंतर सरकार से उम्मीद लगा कर बैठे हैं उनकी हर्ताल समाप्त कराने के लिए तरह तरह के आदेश भी जारी किये जा रहे हैं किन्तों उनका कहना है कि उनकी मांगे जब तक पुरी नहीं होंगी वो हर्ताल से नहीं उठेंगे पूजा कमलेश आदिवासी की होम डिलेवरी हुई है साइबा टपरा में एक बवीता कासी रामादी वासी की होम डिलेवरी हुई है यह भी साइबा टपरा पर हुई है चंदा पती का नाम पती रामादी वासी इसमें भी होम डिलेवरी हुई है और सपना माकन केवट इसमें सुसुम रखती हुई है और आज स्याबदा में एक मातन रखती हुई है इसमें बच्चे को जन्म देते समय बवाग से कोई जानकारी नहीं मिली है ना ही हम लोगों के लिए अभी कोई उन्होंने कहा है कि क्या सके आएगा या काम पर चलना या कोई आश्वासन मिला ना ही कोई प्रसासन की तरफ से मिला है ना ही हमारे बिभाग की तरफ से कोई जानकारी मिली है कि आपको प्रशासनिय का दिखारी आप से बात करने हैं नई भाई साहरा हुमसे कोई मिलने के नहीं नहीं आया, सर यहां पनाय, किसी ने हमें आशवासन दिया है, आज हमारी तेज़ दिन हो गा है, सारी बहने बीमार पड़ रही है, गोली दवा खाका के आ रही है, कुछ बह आपके पास मिल रहा है आज हमारी हरताल को 23 वा दिने और साशन की ओड से अभी तक कोई भी मिलने नहीं आया है ना कोई रिसपानस है ना कोई सूचना है हम लोगों के पास और 23 दिन से हम लोग लगातार यहां पर बैटे हो हमारी आज रुट पर होना शुरू हो गहीं अब त तक जो पाइटी सत्ता में उससे कोई मिलने नहीं आया हम लोगों से ना कोई आश्वासन दिया गया अज तक अजब तक आप लोग बैठे रहेंगे हम लोगों की सुनवाई नहीं होगी तब तक बैठे रहेंगे हम लोग